ऑलराइट गाइस, तो अब टाइम आ चुका है कुछ नया करने का। नए से मतलब मेरा ये है कि कुछ ऐसा करने का टाइम आ गया है कि हम लोग एक प्रोजेक्ट टाइप कुछ बनाएं और चीज़ों को होता हुआ देखें। अभी तक हमने सिर्फ कॉन्सेप्ट्स पढ़े थे और आप लोगों ने अगर ये PHP की playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर से एक्सेस कर लेना। मैंने यहाँ पर स्टार्टिंग से सारे कॉन्सेप्ट जो कि अब हम करने वाले हैं उसमें लगेंगे वो सब बताए हुए हैं यहाँ पर। तो आप लोग इसको अगर एक्सेस करेंगे तो ये आपका एंट्री पॉइंट होना चाहिए playlist. यहाँ क्लिक करके इसको बुकमार्क कर लेना, नीचे क्लिक करके सेव ज़रूर कर लेना इस playlist को। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने यहाँ पर सेशंस के बारे में पिछले वीडियो में बताया था, कुकीज़ के बारे में बताया था, सब चीज़ें हमने देख ली हैं, ठीक है। डेटाबेस वगैरह सब कुछ एकदम सेट है अभी हमारा। अब हम एक प्रोजेक्ट करेंगे जो कि एक बहुत ही कॉमन प्रोजेक्ट है PHP में और बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला। एक बड़ा सिस्टम अगर आप बनाते हो डेफिनेटली यूज़ होगा, और वो है Login सिस्टम। एक Login सिस्टम हमेशा आपके प्रोजेक्ट में लगने ही वाला है, चाहे आप कुछ भी कर लो। तो मैं एक काम करूंगा कि जो VS Code खुला हुआ है ना इसको बंद कर दूंगा अभी, और मैं करूंगा क्या कि एक नया प्रोजेक्ट बनाकर VS Code अपना उस प्रोजेक्ट में खोल लूँगा। तो मैं यहाँ पर आ जाऊँगा अपने XAMPP के HT docs में और मैं इसका नाम Login सिस रख दूँगा, Login सिस्टम रख दूंगा इसका नाम, और मैं Login सिस्टम के अंदर अपना VS Code खोल दूंगा। राइट क्लिक करूंगा, ओपन विद कोड पे क्लिक कर दूंगा। अब देखो मैंने यहाँ पर ओपन विद कोड पे क्लिक किया तो ये मेरा कोड में खुल गया है, VS Code में ही मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। और यहाँ पर आप क्या करो, जो पुरानी वाली जो हमारी आ, मैंने बना रखी थी एक प्रोजेक्ट, उसको आप बंद कर सकते हो क्योंकि उसमें बहुत सारी फाइल्स हैं अभी जिसमें हमने प्रैक्टिस करी थी। लेकिन अब क्योंकि हम एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं Login सिस्टम का, इसलिए एक फ्रेश प्रोजेक्ट मैंने बना लिया है Login सिस्टम के नाम से। और यहाँ पर मैं एक फ़ाइल बनाऊँगा index dot P H P, और index dot P H P मैंने बना लिया है यहाँ पर। अब यहाँ पर index dot P H P मैंने क्योंकि बना लिया है, मैं यहाँ पर इस तरह से एमिट एब्रीविएशन लगा लूँगा। और बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, एक फ्लो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। लॉग इन करे यूज़र, लॉग आउट कर पाए, साइन अप कर पाए, और साइन अप के साथ साथ वो क्या करे, log in log out welcome page भी देख पाए, ठीक है। तो ये मेरा एक बेसिक फ्लो है। मैं क्या करूँगा, मेरा अपाचे सर्वर चल रहा है। ऑलराइट गाइस, तो मैंने यहाँ पर देखो अपना अपाचे और MySQL दोनों स्टार्ट कर लिया है। और MySQL start इसलिए किया है क्योंकि हमको डेटाबेस की ज़रूरत पड़ने वाली है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अपना फ्लो कुछ इस तरह से बना रहा हूँ कि एक मेरा Login पेज होगा, ये मेरा index dot P H P है, और index dot P H P पे क्या होगा, यहाँ पर मैं Login बना दूंगा, फिर उसके बाद मेरा एक sign up dot P H P होगा। इनफैक्ट मैं अभी इसको एक काम करता हूँ, मैं इसको login dot P H P बोलता हूँ, फिर मैं एक sign up dot P H P बनाऊँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर welcome dot P H P बनाऊंगा, ठीक है। तो मैं ये तीन फाइल्स बना रहा हूँ, sign up dot P H P, welcome dot P H P, login dot P H P, ठीक है। इन तीन फाइल्स में मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यूज़र आएगा sign up dot P H P पर। Sign up dot P H P में आकर वो साइन अप करेगा, साइन अप करेगा, उसको एक यूज़र नेम और पासवर्ड मिल जाएगा, उसका जो डेटा है वो डेटाबेस में स्टोर हो जाएगा। एक बार उसका अकाउंट बन गया, वो Login कर सकता है। फिर Login वो जैसे ही करेगा, उसको हम लॉगिन करवाएंगे, सिक्योरली लॉगिन करवाएंगे और लॉगिन करवाने के बाद उसको वेलकम पे भेज देंगे। एट एनी पॉइंट अगर वो वेलकम में जाने की कोशिश करता है बिना लॉगिन किए, उसको वापस से लॉगिन में पटक दिया जाएगा। और वेलकम से हम एक नई चीज़ बनाएंगे, एक नई फाइल बनाएंगे log out dot P H P, ताकि वो इंसान लॉग आउट भी कर सके। तो sign up, welcome, log in, log out, ठीक है, ये चारों चीज़ें हम लोग जो है बनाने वाले हैं। मैंने यहाँ पर आप लोगों को फ्लो बता दिया। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या, बूटस्ट्रैप का यूज़ करूँगा। अगर आप लोगों को नहीं पता बूटस्ट्रैप क्या है तो मैं बता दूँ, ये एक H T M L, C S S, J S का फ्रेमवर्क है, यानी कि आपको बिल्कुल भी ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी फ्रंट एंड की। फ्रंट एंड वाला काम आपका ऑटोमेटिकली हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये स्टार्टर टेम्पलेट मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूँगा, सेव करूँगा मैं, और आप लोगों को दिखाता हूँ मैं लोकल होस्ट और स्लैश लॉगिन सिस्टम में जाऊँगा तो ये देखो मुझे login dot P H P में हेलो वर्ल्ड देखने को मिल गया है। तो ये हमारा फ्लो है बेसिकली। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले साइन अप में जाएंगे, साइन अप करेंगे, लॉगिन करेंगे, वेलकम हो जाएंगे, लॉग आउट भी कर पाएंगे, सब कुछ कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है हम अभी देखने वाले हैं। तो चलो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, फिर अपने जो यूआई के हमारे कंपोनेंट्स हैं उनको लेकर आते हैं बूटस्ट्रैप से। मैं यहाँ पर करूँगा क्या, जो मेरा login dot P H P है इसके अंदर एक नेविगेशन बार बनाऊंगा, और नेविगेशन बार बनाने के लिए मैं रिक्वायर का इस्तेमाल करूँगा पी एच पी में, क्योंकि मैं यहाँ पर पी एच पी यूज़ कर रहा हूँ, मैं इंक्लूड और रिक्वायर का यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा रिक्वायर और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा nav dot P H P, और nav dot P H P क्या करेगा, इनफैक्ट मैं इसको अंडरस्कोर से स्टार्ट करूँगा, उससे पता चलेगा कि ये कंपोनेंट है। और अगर मैं एक फोल्डर बना दूँ पार्शियल्स करके, तो ये जो हमारे पार्शियल्स हैं उनको स्टोर करेगा। और आप लोग अभी सोच रहे हो कि क्या कर क्या रहा है, ये बता भी नहीं रहा है और करे जा रहा है बार बार। मैं बताता हूँ आप लोगों को, देखो underscore nav dot P H P मेरा पार्शियल्स फोल्डर के अंदर है। तो मैं क्या करूँगा, पार्शियल्स फोल्डर के अंदर nav dot P H P का कंटेंट यहाँ पर ले आऊँगा। और आप देखना इससे होगा क्या, मैं nav dot P H P के अंदर क्या करूँगा, नैव बार लेकर आऊँगा। नैव बार में गया मैं, नैव बार में जाने के बाद ये मैं कोड कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। और आप लोग यहाँ पर देखो, जैसे ही मैंने ये पेस्ट कर दिया underscore nav dot P H P, अभी मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ login dot P H P कैसी दिखती है। ये देखो login dot P H P अब ऐसी दिख रही है, नैव बार आ गया इसमें। क्यों आया ये नैव बार यहाँ पर? ये नैव बार इसलिए आया क्योंकि मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है require partial slash underscore nav dot P H P. अब मैं ये जो पार्शियल है वो बाकी सारी फाइल्स में लगा दूंगा और सारी फाइल्स एक जैसी दिखेंगी। इन द फ्यूचर मुझे चेंज करना पड़ गया पार्शियल्स को, तो क्या होगा, मैं डायरेक्टली यहाँ पर आके चेंज कर पाऊँगा। लेकिन एट दिस पॉइंट मैं यहाँ पर करूँगा क्या, आप लोगों को दिखाता हूँ। मेरा यहाँ पर होम है, होम क्या होगा मेरा, होम का एच आर एफ क्या होगा, स्लैश लॉगिन सिस्टम।
क्योंकि सर्वर में मैं स्लैश Login सिस्टम में जाना चाहूँगा जब भी कोई होम पे क्लिक करे। तो मैं इसको रिलोड करता हूँ, होम पे क्लिक करूँगा तो मैं स्लैश Login सिस्टम में चला जाऊँगा, ठीक है। और एक बार मैं Login सिस्टम में चला गया तो मैं यहाँ पर login dot P H P में चला जाऊँगा, यहाँ पर, यहाँ पर आ जाऊँगा। तो मैं काम करता हूँ, ये जो नैव बार है इसमें मैं अंडरस्कोर नैव के अंदर लिखता हूँ my login system, my login system, या फिर एक काम करते हैं, इसका नाम कुछ अच्छा सा रखते हैं, इसका नाम आई सिक्योर रखते हैं, और आई सिक्योर एक PHP Login System है, ठीक है। आई सिक्योर लिखा मैंने यहाँ पर, एच रेफ कर दूंगा स्लैश Login सिस्टम, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखो होम भी स्लैश Login सिस्टम में जाएगा, फिर एक स्लैश Login बनाएंगे और यहाँ पर लिख देता हूँ login, L O G I N. फिर मैं यहाँ पर ये जो ड्रॉप डाउन है इसको हटा देता हूँ, ये मुझे नहीं चाहिए। एल आई जो ड्रॉप डाउन वाली है उसे मैं हटा दूंगा। फिर ये डिसेबल्ड वाली एल आई भी हटा देता हूँ। ये Login वाली को रेप्लिकेट करते हैं और यहाँ पर लिख देते हैं साइन अप, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा sign up dot P H P. मुझे यहाँ पर login dot P H P भी लिखना पड़ेगा। और मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर स्लैश Login सिस्टम भी मैं मुझे लिखना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि मैं सर्वर के Login सिस्टम एंड पॉइंट पर हूँ। और यहाँ पर भी slash login dot P H P. तो अगर मैं अभी इसको रिलोड करूँ तो आप लोग देखो Login में मैं क्लिक करूँ तो login dot P H P में आ गया, साइन अप पे क्लिक करूँ तो sign up dot P H P में आ गया। अब मैं चाहता हूँ अगर मैं लॉग आउट करना चाहूँ तो एक लॉग आउट बटन भी मेरे पास होना चाहिए, log out dot P H P करके, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा, एक लॉग आउट करके भी बटन बना दूंगा, इसको सेव कर दूंगा, ठीक है। अब आप में से कई लोगों ने देखा होगा कि जो Login, साइन अप और लॉग आउट होते हैं बटन, लॉग आउट तो तभी दिखाई देता है जब आप Login और साइन अप कर लें, लेकिन अभी के लिए थोड़ा सा हम इसको सिंपल रखेंगे, क्योंकि एट this point हम लोग चाहते हैं कि हम लोग एक Login सिस्टम बना पाएँ। और ये जो सर्च है इसको मैं हटा दूंगा या इसको ऐसे ही रहने देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने यहाँ पर एक नैव बार कॉपी किया बूटस्ट्रैप से, home, login, sign up, log out, यहाँ पर चार एंड पॉइंट्स बना दिए। अब यहाँ पर जो लॉग आउट है वो जाएगा मेरा log out dot P H P पे, ठीक है। सिमिलरली जिस तरह login dot P H P बना है उसी तरह मेरा यहाँ पर आ जाएगा log out dot P H P भी। In fact log out dot P H P सिर्फ एक सिंपल सी PHP स्क्रिप्ट होगी जो कि लॉग आउट करके रीडायरेक्ट करेगी। मैं sign up dot P H P को पॉपुलेट करूँगा और यहाँ पर मैं लिख दूंगा साइन अप, ठीक है। और यहाँ पर welcome dot P H P में मैं क्या लिखूंगा, welcome, ठीक है, welcome लिख देता हूँ यहाँ पर।
W E L C O M E, ठीक है। मैं इस तरह से वेलकम लिख देता हूँ। मैंने यहाँ पर रिलोड किया इसको, लॉगिन में गया तो login dot P H P में हूँ, साइन अप पे गया देखो साइन अप पे आ गया, लॉग आउट तो बनाएंगे अभी स्क्रिप्ट, साइन अप यहाँ पर ले आई, लॉगिन यहाँ पर ले आई, और वेलकम जो है, जो मुझे होम है वो welcome dot P H P पे लाना चाहिए, और मैं welcome dot P H P से क्या करूँगा कि रीडायरेक्ट कर दूंगा, ठीक है। तो होम मुझे welcome dot P H P पर लेकर आएगा, ठीक है, और welcome dot P H P से मैं रीडायरेक्ट कर पाऊँगा कभी भी। तो देखो मैं यहाँ पर अगर होम पे आ जाऊँ तो मैं वेलकम में आ गया हूँ, लॉगिन में आऊँ तो लॉगिन में आ गया हूँ, साइन अप पे आया तो साइन अप पे आ गया हूँ, लॉग आउट पे क्या होगा आपको मालूम है। तो होम, लॉगिन, साइन अप, ये तीन एंड पॉइंट बनाए। उप्स, मैंने गलती से कंट्रोल एस दबा दिया, मुझे यहाँ पर कैंसिल पर क्लिक करना पड़ेगा। और यहाँ पर मैंने ये जो डिज़ाइन है इसका एक रफ डिज़ाइन मैंने इसका लेआउट कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर साइन अप पेज को हम सबसे पहले डिज़ाइन करेंगे, क्योंकि सबसे पहला काम जो यूज़र करेगा वो साइन अप ही करेगा हमारे ब्लॉग में आकर, ठीक है। तो साइन अप पेज को हम सबसे पहले डिज़ाइन करेंगे। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, जो साइन अप वाला मेरा पेज है मैं क्या करूँगा, इसमें एक एच वन लगाऊंगा। मैं चाहता हूँ आप डिव डॉट कंटेनर इस तरह लिख के एंटर मारेंगे तो आपका div class is equal to container ऐसे बन के आ जाएगा। मैंने कुछ नहीं किया है, डिव डॉट कंटेनर लिखा है, एंटर मारोगे तो ये डिव डॉट कंटेनर लिखकर ये बन के आ जाएगा। ये एच टी एम एल के बेसिक्स हैं, ठीक है। मैं अब यहाँ पर क्या करूँगा, एक एच वन लगाऊंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा sign up to our website, ठीक है। मैं साइन अप करने के लिए यूज़र को बोल रहा हूँ अपनी वेबसाइट पर, ये देखो sign up to our website. और अगर मैं इसमें class is equal to text center कर देता हूँ, रिलोड करूँगा तो देखो ये सेंटर पे आ गया, sign up to our website. मैं यहाँ पर क्या करूँगा, फॉर्म्स में आऊँगा और एक सिंपल सा फॉर्म उठा लूँगा यहाँ से, ये वाला ही उठा लेता हूँ। और बूटस्ट्रैप का सबसे मुझे जो फेवरेट पार्ट है वो ये लगता है कि बूटस्ट्रैप से कॉपी पेस्ट करो, कितना भी कॉपी पेस्ट करो वो कुछ नहीं बोलता है। वो बोलता है भाई मेरे से कर लो जितना कॉपी पेस्ट करना है, खुश रहो और आबाद रहो, बस ये चाहता है बूटस्ट्रैप। तो कभी भी आप कॉपी करोगे बूटस्ट्रैप से कभी बुरा नहीं मानेगा वो। सबसे बढ़िया बात मुझे ये लगती है बूटस्ट्रैप की। मैंने एक फॉर्म कॉपी किया, मैं कह रहा हूँ कि भाई एक यूज़र नेम चुन लो, मैं ईमेल नहीं यूज़र नेम चुनवाऊंगा उसको। फिर मैं कहूँगा पासवर्ड एक चुनो, फिर मैं कहूँगा कंफर्म करो पासवर्ड, कंफर्म करो पासवर्ड और फिर साइन अप कर दो, ठीक है। तो एक काम करूँगा मैं अभी के लिए सिर्फ यूज़र नेम और पासवर्ड ही रखूँगा और कोई चीज़ ही नहीं है। लेकिन आप एड्रेस, डेट ऑफ बर्थ, उसी के साथ साथ जेंडर और भी कई चीज़ें जो है यूज़र से पूछ सकते हो, उसका फ़ोन नंबर पूछ सकते हो, उसका उसने क्या खाया सुबह को वो पूछ सकते हो, उसका एक बॉक्स बना सकते हो, कितने घंटे सोता है वो, क्या वो, कौन सा उसका फेवरेट बिस्कुट है, सब कुछ आप पूछ सकते हो यूज़र से। तो ये फॉर्म तो आप बना ही लोगे, मैं एक बेसिक आपको बना कर दे रहा हूँ, ठीक है।
तो अभी साइन अप फॉर्म को रिलोड करें तो ये देखो यहाँ पर हमारा एक जो साइन अप है फॉर्म वो बन चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मैंने एक स्मॉल लगाया हुआ था यहाँ पर, इनफैक्ट मैंने नहीं बूटस्ट्रैप से कॉपी किया था, वहाँ से आया था। और मैं यहाँ पर लिख दूंगा कुछ इस तरह से, make sure to type the same password, और एम कैपिटल कर देता हूँ, और आईडीज़ जो हैं और नेम्स जो हैं उनको भी मैं अच्छे से रख देता हूँ। तो for is equal to U name कर देता हूँ या यूज़र नेम पूरा कर देता हूँ, और इसको कॉपी करूँगा, आईडी को यूज़र नेम करूँगा, नेम को भी यूज़र नेम करूँगा, क्योंकि नेम ही वो चीज़ है जिससे पहचानते हैं, आईडी से नहीं पहचानते हैं, नेम से पहचानते हैं सर्वर में, याद रखना। तो जब आप रिक्वेस्ट मारोगे एक्शन इज इक्वल टू, ये मुझे डालना पड़ेगा, एक्शन इज इक्वल टू कर दूंगा, मैं क्या करूँगा स्लैश लॉगिन सिस्टम स्लैश और उसके बाद मैं sign up dot P H P कर दूंगा, ठीक है। और ये करने के बाद मैं लिखूंगा method is equal to post, method is equal to post, user name हो गया, पासवर्ड हो गया, इसको पासवर्ड कर दूंगा, उप्स, और name is equal to password, save किया, इसको भी पासवर्ड कर दूंगा, सी पासवर्ड कर दूंगा, बस type is equal to password ही रहेगा, सी पासवर्ड कर दूंगा। और यहाँ पर इसको कॉपी करके इसको पेस्ट करके नेम इज इक्वल टू इसका सी पासवर्ड। थोड़ी फास्ट टाइपिंग करिए, लेकिन आप समझ गए यहाँ पर क्या किया है। और ये जो चेक मी आउट वाला है वो मैं हटा देता हूँ, ठीक है। सेव कर दिया मैंने इसको, तो हमारा फॉर्म अभी कुछ इस तरह दिख रहा है। देखो user name, password, confirm password, तीन चीज़ें हम पूछ रहे हैं और यूज़र से साइन अप करा रहे हैं। हम कह रहे हैं भाई साइन अप कर दे, यूज़र नेम ये रहा, पासवर्ड ये रहा, कंफर्म करो पासवर्ड और साइन अप करो और खुश रहो, आबाद रहो। साइन अप कर दो बस हमारी वेबसाइट पर, और साइन अप वो करेगा एक बार हमारी वेबसाइट पर तो मज़े आएंगे फिर उसको, फिर हम फिर बाकी चीज़ें जो है वो हमारी हैं, ठीक है। तो आइडियली एक रिसेट बटन भी होता है वेबसाइट्स में, जो कि क्या करता है आपके फॉर्म को रिसेट कर देता है, वो भी आप बना सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं उसको नहीं बना रहा हूँ, मैं चीज़ों को एकदम सिंपल रखना चाहता हूँ। अब अगर आप लोगों को इसको छोटा करना है, मान लो छोटा करना है, तो आप कॉल एम डी सिक्स इसको कर दो, रिलोड करोगे तो ये देखो छोटा हो जाएगा। अगर ऐसा करना है आपको तो आप क्या करो, कॉल एम डी सिक्स सब में डाल दो ये क्लास। बूटस्ट्रैप कैसे काम करता है, बूटस्ट्रैप क्या है, क्यों है, कब है और कैसे है, अगर ये आपको चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप लोग मेरा बूटस्ट्रैप का ट्यूटोरियल देखो। लेकिन अभी के लिए मैं क्या करूंगा, इसको सब में कॉल एम डी सिक्स ऐड कर दूंगा। इससे क्या होगा कि ये जो स्पेस लेने वाला होगा उसकी आधी स्पेस लेगा। और अगर आप लोग चाहते हो कि ये सेंटर में आ जाए जो मेरा कंटेनर है, तो मैं आपको बताता हूँ वो कैसे होगा। राइट क्लिक करके अगर मैं इंस्पेक्ट करूँ इसको और डिव डॉट कंटेनर में अगर मैं आ जाऊँ, तो आप क्या करोगे, जो कंटेनर है इसको फ्लेक्स बॉक्स बना सकते हो। अब मैं यहाँ पर बिल्कुल भी सी एस एस और डिज़ाइनिंग में नहीं जाना चाहता, आई रिपीट, मैं सी एस एस एंड डिज़ाइनिंग में बिल्कुल नहीं जाना चाहता। आप इसको डिस्प्ले फ्लेक्स कर दोगे, फ्लेक्स डायरेक्शन इसकी कॉलम कर दोगे। मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि आप कर सकते हो, ठीक है, ये चीज़ आप कर सकते हो, ये मत सोचना नहीं हो पाएगा, ठीक है। और फिर अलाइन आइटम सेंटर कर दोगे तो ये सेंटर पे आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर ये यूज़र नेम को भी सेंटर पे लाना है तो आप क्या करोगे, ये जो लेबल है इस लेबल को आप डिस्प्ले ब्लॉक कर देना, डिस्प्ले ब्लॉक, और उसके बाद आप लोग अलाइन आइटम्स को सेंटर कर दोगे जैसे ही, तो आप लोग यहाँ पे सॉरी अलाइन आइटम्स नहीं, टेक्स्ट अलाइन को सेंटर कर दोगे, वैसे ही आपका ये जो यूज़र नेम है वो सेंटर पे आ जाएगा। तो ये सारे काम जो है अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा लुभाते हैं तो डिज़ाइनिंग का मेरा कोई भी वीडियो देख लेना, बूटस्ट्रैप का देख लेना, या फिर वेब डेवलपमेंट की सीरीज़ ही क्यों ना उठा लेना जिसमें 101 वीडियोज़ हैं। लेकिन मैं PHP से आपको गुमराह करके दूसरी जगह ले जाना नहीं चाहता हूँ। इस पर ऑलमोस्ट वन मिलियन व्यूज़ कंप्लीट हो चुके हैं, तो ये भी आप देख सकते हो, एक बहुत बढ़िया वॉच रहेगा ये प्लेलिस्ट, आप देख लेना इसको। लेकिन मैं एट दिस पॉइंट आप लोगों को सिर्फ PHP बताना चाहता हूँ, तो मैं सब कुछ जो है वापस कर दूंगा। जिसको कॉल एम डी सिक्स वाली बात भी समझ में नहीं आई वो भी कोई बात नहीं, टेंशन मत लेना बिल्कुल भी। इनफैक्ट मुझे इस बात को बीच में लाना ही नहीं चाहिए था, बट अब मैं क्योंकि आप लोगों को डिज़ाइनिंग भी चाहिए होती है कुछ लोगों को, इसलिए मैं लेकर आया। इसको मैं ऐसे ही रहने दूंगा। मैंने यहाँ पर user name, password, confirm password और साइन अप, इस तरह से ये बटन जो है वो रख दिए हैं, ठीक है। तो sign up to our website के लिए फॉर्म जो है मैंने बना दिया एकदम। अब यहाँ पर क्या होगा कि आप लोग का यूज़र जो है वो डालेगा अपनी साइन अप इन्फॉर्मेशन और साइन अप कर लेगा, ओके। तो हम लोग आने वाले वीडियोस में क्या देखेंगे कि किस तरह से यूज़र साइन अप करेगा और किस तरह से डेटाबेस के अंदर वो वैल्यू जाएगी, फिर लॉगिन वो करेगा और पूरा सिस्टम हम लोग जो है A to Z end to end बनाएंगे। सो गाइस, एक आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा यहाँ पर, अगर आप लोग ये वीडियोस देख रहे हैं और आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लग रहे हैं तो काइंडली इन वीडियोस को लाइक भी करते रहो। इससे होगा क्या कि आई बी वेरी ऑनेस्ट, ये जो वीडियो है इस प्लेटफॉर्म पे पुश होगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा। सो मैं बिल्कुल भी आप लोगों के साथ ऑनेस्टी को हटा के बात नहीं करना चाहता, पूरा ऑनेस्ट रह के आप लोगों से बात करना चाहता हूँ। इसलिए इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और मुझे कमेंट में भी बता देना कैसा लग रहा है कोर्स, और अपने कमेंट्स भी आप लोग जो है ऐड करते रहा करें नीचे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.